तो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। और जैसा कि आप लोगों को पता है और जिनको नहीं पता है मैं उनको बता देता हूँ कि अपने हाटा में, अपने हाटा में भगवान भोलेनाथ जी का बहुत ही भव्य मंदिर है, हटेश्वर नाथ जी नाम से है। और यहाँ पर हर साल, जैसा कि मुझे पता है करीब सैकड़ों सालों से यहाँ पर पौष माह की तेरस को, है ना, उस दिन काफ़ी शंकर जी की पूजा की जाती है। अलग-अलग जगह में कई लोग उपवास भी रखते हैं और मेले का आयोजन होता है। तो इसी क्रम में हमारे यहाँ भी मंदिर के पास में एक बहुत ही भव्य मेले का आयोजन किया जाता है, जो इस वर्ष मेरा सौभाग्य है कि मैं यहाँ चौकी में पहुँचा और मेरे आते ही ये इसका आयोजन पड़ रहा है। तो इस वर्ष में मेला अभी आने वाली 21-22 तारीख को पड़ेगा। तो आप सब भी आइए, आप सब मिलकर, जैसे कि कई लोग, बहुत सारे लोग मेरे को कंप्लेन भी करते हैं कि सर हम आपसे मिलने आते हैं और आप मिल नहीं पाते हैं, क्योंकि मेरे को ऑफिशियल काम से कई बार रीवा या फिर कहीं फील्ड में जाना होता है तो मैं मिल भी नहीं पाता हूँ। पर चूँकि हमारे यहाँ पे मेला एक बहुत बड़ा आयोजन है तो मैं यहाँ पे दो दिन लगातार यहाँ पर ही रहूँगा। तो अगर आप मुझसे भी मिलना चाहते हैं तो यहाँ पर आ सकते हैं, मैं मिल जाऊँगा। इसके अलावा आप आइए, बढ़िया भोलेनाथ के दर्शन कीजिए और मेला को भी एंजॉय करिए।
खड़े हैं मध्य प्रदेश के सबसे युवा एसआई और हाटा चौकी प्रभारी vikas singour के साथ। आइए हम पूछते हैं, 21 तारीख को हाटेश्वर नाथ का मेला लगने जा रहा है, जहां लाखों की भीड़ आती है, उस बारे में क्या व्यवस्था इन्होंने की है। आदरणीय विकास जी, आपको सौभाग्य है कि आपके आते ही पहली बार इस ऐतिहासिक मेले का संचालन आपके हाथों में आ रहा है, क्या व्यवस्था आपने बनाई है?
धन्यवाद। फ़िलहाल तो काफ़ी अच्छी व्यवस्थाएं हैं। अभी तक जैसा पहले भी रहता था कि काफ़ी पुलिस फोर्स बाहर से भी आता था, तो इस बार भी हम लोगों ने ऊपर के अधिकारियों से समन्वय बनाया हुआ है और उनको पूरी जानकारी दे दी है कि जैसा कि ये मेला काफ़ी बड़ा लगता है, है ना, करीब पचास हज़ार से एक लाख लोग आते हैं, तो उस हिसाब से व्यवस्था के लिए हम लोगों ने लाइन से भी बात कर रखी है और अपने थाना प्रभारी महोदय से भी बात कर रखी है। तो करीब करीब 25 से 50 का बल यहाँ पर पहले से उपस्थित रहेगा, जो लगातार वहाँ पे मतलब गश्त भी करेगा और व्यवस्थाओं को देखेगा। इसके अलावा सुरक्षा की दृष्टि से मैंने एक रजिस्टर तैयार कराया हुआ है चौकी में, और जो भी व्यापारी वहाँ पे आ रहे हैं, कई क्या है कि अलग-अलग जगह से आते हैं, दूर से आते हैं, तो सभी अपनी आइडेंटिटी यहाँ पे देंगे और साथ में नोट कराएंगे कि वो काय की दुकान रखे हुए हैं और कब से कितने दिन के लिए यहाँ पर आए हुए हैं, ताकि कोई ऊंच नीच होती है तो हम उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकें।
विकास सिंह जी, यहाँ ये देखा गया है कि चेन स्ट्रेचिंग आदि की घटनाएं यहाँ अक्सर हुआ करती हैं, क्या यह आपको जानकारी है या नहीं है? अगर नहीं हो तो आपको बता दे रहा हूँ, क्या इस बारे में भी कोई व्यवस्था आपने बनाई है?
बिल्कुल, ये क्या है कि यहाँ नहीं, जहाँ भी कभी भी भीड़ होती है, भीड़ भाड़ की घटनाएँ होती हैं, तो कुछ होते हैं आपराधिक तत्व जो इसका भीड़ का फ़ायदा उठा लेते हैं और चैन स्नैचिंग या पॉकेट मारना ऐसी घटनाओं को अंजाम देते हैं। इसीलिए हम लोग अभी से नज़र बनाए हुए हैं। जैसे कि आप देखे होंगे जस्ट पाँच मिनट पहले ही मैं वहाँ से घूम के आया था, देख रहा था कि कैसा क्या माहौल है। और जो हमारा फोर्स लगा रहेगा वो उसको तैनात करने का उद्देश्य यही है कि वो लगातार ऐसे जो आपराधिक तत्व समझ में आते हैं उन पे नज़र बनाए रखे और ऐसे ही घटनाएं होने से रोकने के पूरे प्रयास करेंगे।
धन्यवाद। आज हम खड़े हैं हाटेश्वर नाथ परिसर में, जहां की 21 तारीख को मेला लगने जा रहा है। यह मेला विंध्य के बड़े मेलों में शुमार है, जहां मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश के अनेक व्यापारी आते हैं, चाहे वह
झूले वाले क्या
झूले वाले हों, किराने के व्यवसायी हों, कपड़े के व्यवसायी हों, सोने चांदी के व्यवसायी हों, लोहे आदि के व्यवसायी हों, तमाम प्रकार की यहाँ दुकानें आती हैं और लाखों लोग यहाँ आया करते हैं। आज हम आपसे मिला रहे हैं इस झूले को लेकर के, आप झूला सामने देख रहे हैं, उसके जो व्यापारी हैं, जो उसके मालिक हैं, उनसे मिलाना जा रहे हैं। क्या नाम है आपका?
संतलाल केसरवानी।
कहाँ से आए हैं आप?
सर इलाहाबाद से आए हुए हैं।
आप कितने वर्षों से यहाँ आ रहे हैं?
मैं यहाँ चार साल से आ रहा हूँ।
चार साल से आ रहे हैं। आप कितने की आमदनी कर लेते होंगे?
आमदनी सर बस खाना खर्चा मिल जाता है, किराया भाड़ा मिल जाता है, विशेष पैसा नहीं मिलता है। तो बिजनेस हमारा यही है कि जो हम लोगों को टर्न ओवर करना पड़ता है। और हमारे ऐसे बहुत सारे झूले वाले हैं जो यहाँ भी लगाते हैं और भी जगह लगाते हैं। तो जब डबल हो जाता है तो कुछ मिलता नहीं है हम लोगों को, केवल सहारा होता है कि कुछ मिलेगा।
इस वर्ष आप ही बस आए कि और दूसरे झूले वाले भी हैं?
नहीं, हम ही लोग आए हुए हैं इस साल, कोई नहीं आया है इस साल, तो फंसे हुए लोग बनारस में लगे हुए जो आते थे, तो इसीलिए हम लोग अकेले आए हुए हैं।
कितने प्रकार के झूले आप यहाँ लेके आए हैं?
यहाँ हमारे पास बच्चों के झूले चार मेल के हैं, दो बड़े झूले हैं।
ये आप कई मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश विभिन्न जिलों में घूमते हैं, आप साल में कितने मेले कर लेते हैं?
हाँ हाँ जी। साल में कम से कम नहीं तो पचास मेले तो हो जाते हैं हम लोगों के। जब मेले नहीं होते तो हम लोग एक एक महीने की प्रदर्शनी डाल देते हैं। एक महीना चालीस दिन वहाँ चला करके फिर दूसरे मेला पकड़ते हैं।
प्रदर्शनी शहरों में डालते हैं या
शहरों में भी, कस्बे भी जो अच्छा कस्बा देखते हैं वहाँ डाल देते हैं हम लोग, जहाँ हम लोगों को खाना खर्चा निकल आए उसी जगह हम लोग डाल देते हैं।
इस मेले में आप कब तक रहेंगे?
अब सर हम लोगों को पाँच दिन हो गए आते हुए, हमें पंद्रह दिन अभी और हो जाएगा। एक मेले में बीस पच्चीस दिन हम लोगों को लग जाता है यहाँ।
क्या खर्च गिरता गिरता होगा आपको?
खर्च यही गिरता, हम लोग जो भी कमाते स्टाफ को दे दो, ज़मीन को दे दो, खर्चा ट्रक भाड़ा दे दो, ना के बराबर हम लोगों को बचत होती है, बस खाना खर्चा चल रहा है।
धन्यवाद।
आदरणीय महेंद्र सिंह जी, आप Hata के सरपंच हैं और आपके Hata क्षेत्र में आपके सरपंची काल में प्रथम बार मेला लगने जा रहा है, जो ऐतिहासिक मेला है। इस मेले को लेकर आप क्या कहना चाहते
मेरा जो है यहाँ सरपंची का प्रथम कार्यकाल चल रहा है और मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे जो मेला व्यवस्था हो कुछ अलग ढंग से हो। मंदिर को पूरी तरह सजाया जाएगा लाइट के द्वारा और जो बाहरी लोग दुकान वाले आए हैं उनको भी किसी प्रकार का सुविधा न हो, जिससे कि वो बाहरी व्यक्ति उपेक्षा लेकर के यहाँ पे आए हैं मेला प्रांगण में, उनको अधिक सुविधा का फ़ायदा मिले और लोग खुशी खुशी अपनी दुकान यहाँ रखें और कुछ न कुछ जो उनके मन में उपेक्षाएँ हैं कि दुकान मेरी ठीक ठाक चले, उसमें मैं उनका पूरा सहयोग करूँगा और जहाँ तक हो चलेगा तो लोग संतुष्ट होकर के यहाँ से जाएँ।
हैं? यहाँ मीट मटन मच्छी की भी दुकानें मेले में सज जाती हैं और कई बार विरोध भी हुआ, लेकिन उसके बारे में कोई कार्रवाई नहीं हो पाई है। आप एज ए सरपंच क्या कार्रवाई करेंगे?
मेरा प्रयास रहेगा कि मेला परिसर में मीट मच्छी अंडे की दुकान संचालित न हो और पूर्णतः प्रयास करूँगा कि दुकान देखिए बंद तो नहीं की जाती, मेला परिसर से काफ़ी दूर लगे जिससे यहाँ की मंदिर की जो है परिसर की स्वच्छता बनी रहे।
यहाँ लाखों की भीड़ आती है और अंतर्राज्यीय मेला यह माना जाता है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के कई जिलों से लोग आते हैं, दुकानदार भी आते हैं और मेला करने वाले लोग आते हैं। उनके लिए इस बार आपने क्या विशेष व्यवस्था की है?
अभी तो देखिए जैसे कि दुकानों का जो आवंटन है, वो कोशिश कर रहा हूँ कि उसमें किसी को कोई असुविधा न हो। यहाँ चोरी चमारी की बहुत ज़्यादा समस्याएँ हैं, उस पर कोशिश करूँगा कि लोगों की चोरी वोरी न हो और लोग पूर्णतः संतुष्ट होकर के यहाँ से जाएँ।
आपने प्रशासन को क्या इस बारे में लिखित कोई आवेदन किया है, या जैसे अतिक्रमण के बारे में भी हो गया, काफ़ी संकीर्ण होता जा रहा है, क्या कार्रवाई आपने की?
देख मैंने एस डी एम साहब को लिखित आवेदन दे दिया है और उन्होंने प्रशासनिक तौर से जो है पूरे विभागों के यहाँ पे ड्यूटी लगा दी है। हो सकता है कल या परसों से सभी विभाग के लोग यहाँ आ जाएंगे। और जहाँ तक अतिक्रमण की बात है तो वो कोर्ट कचहरी में ऑलरेडी मैटर चल रहा है, जो हमारे कार्य क्षेत्र के बाहर की बात है, उसमें मैं अतिक्रमण के बारे में ज़्यादा बात नहीं करना चाहता हूँ। लेकिन कोर्ट कचहरी में कुछ मैटर उसका चल रहा है, जो भी कोर्ट का निर्णय होगा उसको सिरोधार्य करेंगे।
कुछ दुकानदार शिकायत कर रहे हैं इस बार जगह काफ़ी संकीर्ण हो गया है और ऐसी व्यवस्था अगर बना दी जाए कि मार्ग निकाल दिया जाए तो पीछे साइड में जगह काफ़ी है दक्षिणी दिशा में, वो उपयोग किया जा सकता है। क्या ऐसा आप कोई प्रपोजल है?
अगर मेरे पास ऐसा कोई प्रस्ताव आता है तो उसमें विचार किया जाएगा और दुकानदारों को किसी प्रकार का सुविधा नहीं दी जाएगी।
नहीं नहीं, प्रस्ताव का समय तो नहीं है अब, चूंकि मेला का समय नज़दीक है।
नहीं, मैं अभी नहीं, मैं
आप क्या अभी दो तीन दिन के अंदर ऐसी व्यवस्था बना सकते हैं?
नहीं, कल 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 तक में जो है उनकी व्यवस्था, उनके मन की जो भी भ्रांतियाँ दूर कर दी जाएंगी।
धन्यवाद।